Good morning all of you. How are you all? Today I'm going to start next video of chapter 3 of class 8. Last class में हम लोगों ने रायन के बारे में पढ़ा था, अब नाइलॉन के बारे में पढ़ना है। दोनों क्या है? सिंथेटिक फाइबर। ठीक है। Nylon was first made in 1931 from coal, water and air. किससे बना, किसको किसको मिला के बना था? कोल, वाटर और एयर। कितने, आ, किस साल में, किस ईयर में? 1931। It was actually the first totally man made synthetic fibre without using any plant और एनिमल सोर्स। ये पहला ऐसा फाइबर था जो सिर्फ और सिर्फ टोटल मतलब पूरा मैन मेड आर्टिफिशियली तरीके से बना था और उसमें किसी भी तरीके के प्लांट या एनिमल का इस्तेमाल नहीं हुआ था, प्लांट या एनिमल प्रोडक्ट का। ठीक है। तो रायन क्या था, उसमें क्या था कि वुड पल्प का इस्तेमाल हो रहा था, प्लांट का पार्ट था, लेकिन इसमें वो इस्तेमाल नहीं हो रहा। तो वो क्या था, सेमी सिंथेटिक था। ये क्या है, totally synthetic. Nylon is one of the most elastic synthetic fibre which doesn't lose strength even after repeated use. यानी कि ये सबसे ज़्यादा इलास्टिक है, यानी कि जो इलास्टिक क्या होता है, जो खींच सकता है सिंथेटिक फाइबर, लेकिन ये अपना स्ट्रेंथ यानी कि जो मजबूती है वो लूज नहीं करता। जब आप इसको दोबारा इस्तेमाल करते हो, तीसरी बार इस्तेमाल करते हो या फिर बार बार इस्तेमाल करने के बावजूद भी इसका स्ट्रेंथ यानी कि मजबूती में कमी नहीं आता। The chemical reaction required to create nylon are carried out in a specially designed machine at very high temperature. यानी कि जिस प्रोसेस से, जिस केमिकल रिएक्शन से ये नाइलॉन बन, बन रहा है वो एक मशीन में तैयार हो रहा है जो कि बहुत हाई टेम्परेचर पे होता है, यानी कि उसका तापमान काफ़ी ज़्यादा होता है। The molten semi solid liquid nylon is then forced into a spinneret which separate nylon into very thin strands और फाइबर। तो ये बोल रहा मोल्टन, मोल्टन यानी पिघला हुआ, सेमी लिक्विड यानी कि सेमी लिक्विड टोटली लिक्विड नहीं होता, सेमी मतलब आधा लिक्विड, ठीक है, पेस्ट टाइप में। तो वो क्या हुआ, सेमी लिक्विड, जैसा आप पेस्ट करते हो ना सुबह में, तो वही हुआ paste type, semi liquid. Nylon is then forced into spinneret. ये क्या है, एक मशीन है जो है ना नाइलॉन को, ये सेमी लिक्विड को धागा में कन्वर्ट कर देता है, वेरी थिन स्ट्रैंड्स यानी धागा और फाइबर में बदल देता है। The fibres are then spun, यानी कि फिर बुना जाता है थ्रू ए स्पिनिंग व्हील, यानी बुनने वाला चक्का से, स्पिनिंग व्हील जो घूम रहा होता है, इनटू यार्न। और फिर ये क्या है, तो यार्न क्या होता है, बहुत सारा इसमें देख रहे हो, इसको अगर आप खोलोगे तो इसमें बहुत सारा पतला पतला धागा से मिलके ये एक रस्सी बना है। तो ये अभी यार्न के फॉर्म में जब निकालोगे तो ये क्या होता है, इसमें से आपका ये, अ, निकलेगा, फाइबर्स निकलेगा।
Which in turn is woven into fabrics. Fabrics यानी कपड़ा, ठीक है। अब इस धागा से आप कपड़ा ही बना सकते हो। Tighter the weave the more strength into the nylon fabric will have, यानी कि जितना टाइटली आप बुनोगे, वीव मतलब बुनना, उतना ही ज़्यादा नाइलॉन फैब्रिक यानी कि नाइलॉन का जो कपड़ा बना रहे हो उसका उतना ही ज़्यादा स्ट्रेंथ होगा, यानी मजबूती होगा। This procedure is actually perform to make all varieties of synthetic fibre. ये जो प्रोसेस हो रहा है इसी प्रोसेस से सारा वैरायटी का सिंथेटिक फाइबर बन सकता है, ठीक है। तो सिंथेटिक फाइबर जितने वैरायटी का बन रहा है वो लगभग इसी प्रोसेस से होता है। Since nylon is strong, elastic, light weight यानी हल्का होता है वजन में, लस्चरस यानी शाइनी, लस्चर मतलब शाइन होता है, लस्चरस मतलब shiny, and easy to wash यानी आसानी से धुल सकता है। It is extensively use to make cloth, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग है, इलास्टिक है, हल्का है और इजीली धुल सकता है, शाइनी भी है। इसका इस्तेमाल होता है कपड़ा बनाने में, सॉक्स, रोप, ठीक है, टेंट्स, टेंट होता है ना, लगाया जाता है जो कपड़ा में, पैराशूट हो गया, and a wide variety of articles यानी बहुत सारे सामान बनाने में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ देख लेते हैं, nylon thread is stronger than a steel wire of similar dimension, यानी कि उसका उतना ही मोटाई और उतना ही लंबाई अगर एक नायलॉन के धागे के ले लिया जाए और एक स्टील का वायर ले लिया जाए सेम मोटाई का और सेम लंबाई का, तो उसमें से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्या होगा, नायलॉन थ्रेड, ठीक है। नेक्स्ट है, when nylon stockings were introduced they were in great demand, यानी कि जब पहली बार नायलॉन का स्टॉकिंग बनने लगा था, वो स्टॉकिंग क्या होता है, सॉक्स ही होता है जो बहुत लंबा होता है, तो वो बहुत बड़े डिमांड में था। लेकिन most of the nylon production was diverted to the manufacture of parachutes at the time of World War Two, 1939 to 1945। यानी कि उस टाइम जब स्टॉकिंग बहुत ग्रेट डिमांड में था, लेकिन उसी टाइम क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर का सिचुएशन आया, वर्ल्ड वॉर टू का, तो उस टाइम क्या हुआ, स्टॉकिंग्स बनाने की जगह बहुत सारी कंपनीज क्या बनाने लगी, पैराशूट बनाने लगी, ठीक है। आफ्टर द वॉर, जब ये वॉर खत्म हो गया तो production of stocking war resumed. Resume मतलब दोबारा उसी जगह से स्टार्ट कर देना, फिर से बनने लगा stocking. But the demand was so huge that often there were nylon riots, यानी कि कमी हो गई थी नायलॉन का, इतना ज़्यादा डिमांड हो गया था। नेक्स्ट आपका पॉलीस्टर, ठीक है, पॉलिस्टर आप जानते होंगे, polyester is another synthetic fibre, ये दूसरा है, which is wrinkle resistant. Wrinkle मतलब ये सिकुड़ता नहीं है, आपने जनरली कॉटन क्लॉथ में देखा होगा, उसको आयरन करने का जरूरत पड़ता है क्योंकि उसमें रिंकल्स आ जाते हैं, है ना, वो सिकुड़ जाता है, उसमें बहुत सारे निशान आ जाते हैं जिसकी वजह से आयरन करने की ज़रूरत पड़ती है। तो खैर इसमें नहीं होता पॉलिस्टर में। इट इज़ स्ट्रॉन्ग, ये भी स्ट्रॉन्ग है, लाइट वेट है और इलास्टिक, इलास्टिक यानी हल्का सा खींच सकता है। Clothes made from polyester fabrics have excellent wash and wear characteristics and therefore require minimum care. यानी कि पॉलिस्टर से जो कपड़ा बनता है, फैब्रिक्स कपड़ा, उसके पास वो क्या होता है, धुलने में काफ़ी आसान होता है एंड ऐसा कैरेक्टरिस्टिक, ऐसा काफ़ी सारा गुण होता है। Therefore they require minimum care, इसलिए उसको खास ख्याल रखने का ज़रूरत नहीं पड़ता जितना कि आपको नेचुरल फाइबर्स का रखना पड़ता है, जैसे कि सिल्क हो गया, वुलन हो गया या कॉटन हो गया, उसको थोड़ा ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो वो उसमें क्या होता है, ख़राब हो जाता है कपड़ा। अब नेक्स्ट है Terylene and Dacron are the common varieties of this class of synthetic fibers. ठीक है, टेरिलीन और डैक्रोन ये वैरायटी है, टाइप है सिंथेटिक फाइबर का, which are mixed with natural fibre to enhance their property. जो नेचुरल फाइबर के साथ मिक्स करके इस नेचुरल फाइबर का प्रॉपर्टी यानी कि गुण को बढ़ा देता है। जैसा कि आपने रेयन में देखा था, वुड मिला के, वुड के पल्प से बन रहा था, लेकिन वो क्या था, उसको केमिकल मिला के उसको और ज़्यादा स्ट्रांग बना दिया जा रहा था। तो वह ये यहाँ इनहेंस यानी बढ़ा देना, उसके प्रॉपर्टीज को, गुण को बढ़ा देना। ठीक है, नेक्स्ट है terrycot, a blend of terylene and cotton. अभी हमने पढ़ा टेरिलीन, ठीक है, टेरिलीन और कॉटन को मिला देंगे। Is commonly used for making dress materials, यानी कपड़ा बनाने में इस्तेमाल होता है, जैसे शर्ट हो गया, स्कर्ट हो गया, ईटीसी। टेरीकॉट हो गया, टेरी वर्ड यहाँ से लिया है, टेरी और कॉटन से कॉट लिया गया। नेक्स्ट है टेरी वूल, क्या टेरिलीन को वूल में मिला देंगे। A blend of terylene and wool which have amazing properties is use to make suit lens. ठीक है, इसका इस्तेमाल सूट बनाने में होता है। Terry silk, a blend of यानी मिक्सचर टेरिलीन और सिल्क का, it is cheaper version of silk, यानी जो ओरिजिनल सिल्क है उससे सस्ता मिलता है, and is use to make sari, dress materials और ईटीसी। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया। यहाँ देखते हैं, do you know the term spinneret originated from the spinning organ of a spider. Most spider have six spinnerets but some may have four और इवन टू। ठीक है, ये जो स्पिनरेट टर्म दिया गया, जो मशीन, जो बुनने वाला मशीन था, वो कहाँ से लिया गया है, स्पाइडर से, क्योंकि ये भी ऐसे ही, ये इसका स्पिनरेट एक ऑर्गन है जो इसको ये जाला बुनने में हेल्प करता है। ठीक है, किसी किसी के पास, स्पाइडर के पास सिक्स होते हैं, किसी के पास चार या दो भी हो सकते हैं। The spinnerets are usually present at the lower side of the spider's abdomen and they work into coordination to build the web. Web मतलब जाला। ठीक है, तो ये लोअर, इसके पेट के निचले हिस्से में होता है, जिससे ये और जितने भी हो, चार हो, छः हो या दो हो, सब क्या एक कोऑर्डिनेशन यानी एक साथ काम करता है, एक समन्वय में काम करता है ताकि ये जाला बुन सके। नेक्स्ट है आपका Ester, and ester is a sweet smelling organic compound. Organic का आपको बताया था जो प्लांट या एनिमल से मिल सकता है, जिसमें कार्बन होता है, ठीक है। तो स्वीट स्मेलिंग यानी जो स्वीट फ्रूटी स्मेल करता है, फ्रूट जैसा, ठीक है। Formed when an organic acid and an alcohol combine and release water. ये जब कोई ऑर्गेनिक एसिड यानी प्लांट एनिमल से जो एसिड मिल रहा है और अल्कोहल को दोनों साथ में मिला देंगे तो ये क्या करेगा, एक ईस्टर बनाएगा जो हल्का अच्छा स्मेल करता है और साथ में क्या रिलीज होगा, वाटर रिलीज होगा। जैसा फोटोसिंथेसिस में था ना वैसे ही, जैसा ऑक्सीजन रिलीज हो रहा था तो वैसे ही यहाँ क्या होगा, वाटर रिलीज होता है। नेक्स्ट है आपका polyester. As the name indicate, जैसा कि नाम बता रहा है, is made up of many ester unit. Poly मतलब क्या होता है, मोर देन वन ईस्टर, यानी ईस्टर का बहुत सारा मॉलिक्यूल मिलके क्या बनाता है, पॉलीस्टर। तो वही बोल रहा है, जैसा कि नाम बता रहा है इसका कि मेनी ईस्टर यूनिट, बहुत सारा छोटा छोटा ईस्टर का मॉलिक्यूल जुड़ के क्या बनाया है, polyester. Which may be synthesize from petroleum product, जो हो सकता है जो बना हो किससे, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, ठीक है। पेट्रोल, पेट्रोल नहीं, पेट्रोलियम अलग चीज़ होता है। पेट्रोलियम से बहुत सारा सामान बन सकता है, पेट्रोल भी, डीजल भी, केरोसिन भी, और जो जेली आता है पेट्रोलियम जेली, वो भी बन सकता है, कॉस्मेटिक्स में भी इस्तेमाल होता है। तो पेट्रोलियम अलग चीज़ है, तो पेट्रोलियम से ही क्या बन रहा है, polyester. You must have heard about PET bottles और PET jars used by your mother in the kitchen for storage of water and other things, ठीक है। तो ये बॉटल हो गया आपका। तो बोल रहा है कि आपने देखा होगा या सुना होगा कि पीईटी बॉटल से ये जार है जिसको हम लोग पानी रखने के लिए या फिर कुछ और चीज़ रखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो पीईटी का फुल फॉर्म क्या है, पॉलीइथाइलीन टेट्राथैलेट, ठीक है, टेट्राथैलेट। तो ये क्या है, is actually a polyester used for making utensils यानी बर्तन, wires, film rolls and many other useful product. इसका इस्तेमाल हो सकता है बर्तन बनाने, वायर, फिल्म रोल्स जो कैमरा का होता है, और फिर और भी बहुत सारे यूजफुल प्रोडक्ट जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो ये जैकेट है, पॉलिस्टर से बना हुआ है, तो इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। नेक्स्ट है आपका एक्राइलिक जो होगा नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। आपको यहाँ तक पढ़ना है अच्छे से।